Hello friend, welcome back to my channel. चलिए आज मैंने ये एक सूट की Cutting की है, ठीक है। तो ये देखिए, ये हमारा जो आगे का पार्ट होता है वो है, ठीक है। और ये हमारा बैक पार्ट है इसका। मैंने इसके सभी पार्ट्स की Cutting कर ली है, ठीक है। तो ये हमारा इसका बैक पार्ट हो गया। और ये हमारी इसकी जो कमीज़ है, ये हमने इसकी बाजू कट की है। ये बाजू हमने पूर्ण जो हम सत्रह इंच की बाजू तैयार रखते हैं वो वाली मैंने ये बाजू कट की है इसकी। और ये जो हमारी उरे पट्टी होती है ये मैंने कट की है इसके पीछे के गले बनाने के लिए। मतलब मैंने जो ये सूट की Cutting की है इसकी मैंने हर एक चीज़ की Cutting करके पहले ही रख ली है इस तरह से। और ये जो पट्टी मैंने कट की है ये हमने हिप के ऊपर हम आई लॉक बनाएंगे इससे कपड़े वाली, ठीक है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि जो हम सूट की Silai करते हैं वो हम कितनी जल्दी जल्दी कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने सारे पार्ट्स की Cutting कर ली है। और जो इसकी सलवार है उसकी भी मैंने Cutting करके सलवार को मैंने सील लिया है। ये देखिए, ये इसकी सलवार है, मैंने इसको स्टिच कर दिया है कुछ समय पहले ही, ठीक है। और ये मैंने इसकी मोहरी बनाई है और मोहरी की वीडियो मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे डाली हुई है। अगर आप लोगों को ये मोहरी का डिज़ाइन देखना हो और अगर आपको बनाना हो तो आप मेरे चैनल पे जाके और YT cutting and stitching channel पे जाइए और वहाँ आप देखिए इस मोहरी का डिज़ाइन। बहुत ही ईजी तरीके से मैंने बताया हुआ है कि किस तरह से हम इन्हें बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा कमीज़ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हम आगे और पीछे का गला होता है सबसे पहले हम उनको बनाएंगे, ठीक है। लेकिन इसमें ये जो आगे का गला है ये बना बनाया है, तो इसलिए हम पहले सबसे पहले हम पीछे का गला बनाएंगे। और ये देखिए, ये जो हमारा बैक गला है ये डीप गला बनाऊंगी मैं, ठीक है। तो ये डीप गला मैं बनाने जा रही हूँ, साढ़े सात इंच का तैयार रखूँगी इसको, ठीक है। उसके लिए मैंने ये रेपट्टी काट ली है और कट करने के बाद में मैंने इसको बीच में से ज्वाइंट कर लिया है, क्योंकि मेरे पास ये बड़ी पट्टी थी नहीं, तो इसलिए मैंने ये तीन पट्टी ली है रेप में और मैंने इनको साथ में जोड़ दिया है। और फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही ख़ास टिप्स बताऊंगी Silai के लिए, जो हम जिससे हम अपनी Silai जल्दी से कर सके, जो हमारा सूट है वो हम जल्दी जल्दी उसकी Silai करें, ठीक है। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप ना करें, बिल्कुल पूरा वीडियो देखें, नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर देंगे, ठीक है। तो अब ये देखिए, मैंने सबसे पहले बैक गला बना लिया है, आगे का गला बना बनाया हुआ है हमारा। अब इन दोनों को हम ज्वाइंट करेंगे, इनके हम कंधे जोड़ेंगे, ठीक है, जिन्हें हम शोल्डर बोलते हैं। ये देखिए, मैंने आपको वीडियो में बताया हुआ भी है कि किस तरह से हम इनको इस तरह से ज्वाइंट करेंगे।
और इस वीडियो में जैसे जैसे मैं आपको बताते हुए जा रही हूँ स्टेप बाय स्टेप, आप भी वैसे ही इन सभी टिप्स को फॉलो करना, जिससे आप भी Silai है वो बहुत ही फास्ट करने लगे और जो आपकी Silai है वो बहुत ही कम टाइम में पूरी हो जाए। अब हमने आगे पीछे का गला दोनों बना दिया है और उसके शोल्डर हैं उनको भी ज्वाइंट कर दिया है। अब इसके बाद में हम जो फिटिंग का निशान होता है अब हम सबसे पहले वो लगाएंगे। इस तरह से हम अपने दोनों पार्ट्स को बराबर रखेंगे। और ये देखिए यहाँ पर फिटिंग की जो हम Silai लगाएंगे वहाँ पर मैंने इस तरह से कुछ गोलाई दी है ताकि जो हमारी फिटिंग है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि तब जब आप लोग भी अपनी Silai करें तो उस टाइम पे जब हम फिटिंग का निशान लगाते हुए हैं यहाँ पर हम हल्की सी गोलाई दें ताकि जो फिटिंग है वो सूट की अच्छी से सेट हो। और जो हम फिटिंग की Silai लगाते हैं वो Silai लगाने के बाद में हमें यहीं से एक बार इंच टेप से हमें माप लेना चाहिए कि हमने जो Silai लगाई है उस वो बिल्कुल परफेक्ट आई है या नहीं। क्या होता है कि अगर थोड़ी बहुत कमी होती है तो वो हम अभी इसको खोल के निकाल सकते हैं और उसको सही से सेट कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने जिन निशान के ऊपर जहाँ पर मैंने मार्क किया था वहीं से उतनी ही फिटिंग इसकी अच्छे से सेट हो गई है। ठीक है, अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, हम अपने आई लॉक बनाएंगे। आई लॉक के लिए ये मैंने इस तरह कपड़े को कट किया हुआ है और इसको हम दोनों तरफ से इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम Silai लगाएंगे। और फ्रेंड जिस तरह से मैं आपको ये Silai करना बता रही हूँ, सच मानोगे ना तो आप अगर इन सभी टिप्स को ऐसे ही फॉलो करोगे तो आप लोग भी जो Silai करते हैं वो बहुत ही फास्ट और जल्दी करने लग जाएंगे। और थोड़े समय में हम जल्दी जल्दी हम अगर आप लोग दिन में दो सूट निकालते हैं तो आप लोग जैसे मैं बता रही हूँ वैसे आप Silai करोगे तो सच मानो आप दिन में कम से कम चार सूट निकाल सकते हो। ठीक है, क्योंकि मेरा जो Silai का नज़रिया है वो सबसे हट के है और मैं अपने सूटों की Stitching बहुत ही जल्दी जल्दी और फास्ट करती हूँ। ये मैं आप लोगों को कभी टाइमिंग नोट करके मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं कितने टाइम में सूट और सलवार पूरा एक सूट कितनी देर में सिल के सिल सकती हूँ। तो उसके लिए मैं आपको कभी वीडियो बनाऊंगी और बाद में मैं अपने चैनल पे डालूंगी, तब आप लोग देखना कि मैं कितना जल्दी सूट और सलवार दोनों को सिल देती हूँ। और एक ये वाला टिप्स देखिए, बहुत ही काम का टिप्स है आप सभी के लिए। जो हम नीचे से बॉटम फोल्ड करते हैं अपनी कमीज़ का, तो उसके ऊपर हम सीधी Silai लगाते हैं तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, तो हम इसे मोटी बखिया लगाएंगे क्योंकि हम बाद में तुरपाई करेंगे। तो तुरपाई करेंगे तो उसके लिए हमें देखिए पहले हम अपनी जो Silai होती है उसको मोटा रखेंगे और मोटा रखने के बाद में हम अपनी Silai को शुरू करेंगे। शुरू करने के बाद हम इस तरह से अपना जो हमारा जो कपड़ा है इसको हम हल्का हल्का थोड़ा पीछे खींचते जाएंगे और जिससे हमारी ये Silai है जल्दी से लगे और बाद में जब हम ये धागे को निकालें तो इसे हम जल्दी से निकाल दें और जो हमारी Silai है वो भी जल्दी लग के तैयार हो जाएगी इस तरह से।
ये देखिए मैंने ये वाइट कलर का धागा इसलिए लगाया ताकि आपको दिखाई दे अच्छे से। तो इसके ऊपर हम जितना चाहे उतनी मोटी हम Silai लगा सकते हैं, क्योंकि हमने बाद में तुरपाई के बाद में इसको निकालना ही पड़ता है। इसी तरह हम साइड वाले चौक भी अब फोल्ड कर लेते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, हमने ये कमीज़ था, इसकी मतलब जो Silai थी वो मैंने कंप्लीट कर ली है, लेकिन अभी थोड़ा बाकी है। ये देखिए जो इसके बाजू होती हैं वो मैं बाद में स्टिच करती हूँ, पहले मैं पूरा सूट को स्टिच करती हूँ, उसके बाद में मैं बाजू को स्टिच करती हूँ। तो अब मैं इसके ऊपर बाजू जोड़ूंगी, ठीक है। तो ये वाली बाजू मैंने कट कर ली है। कट करने के बाद में अब मैं इनको आगे से फोल्ड करूँगी। और ये गाइड्स जो हम ये बाजू बनाने जा रहे हैं, इसके ऊपर मैं इस तरह से ये ब्लैक कलर की लेस है ये लगाऊंगी, और ये लेस मैं गुम लेस लगा रही हूँ। तो ये देखिए मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से लगानी है। ये हमारा इसका सीधा हिस्सा है, सीधे हिस्से के ऊपर हम इसको इस तरह से रखेंगे और यहाँ हम इसको हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करके यहाँ इस तरह से दबाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से अब हम इसको इस तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे और यहाँ किनारे के ऊपर से इसके ऊपर हम एक Silai लगाएंगे। ये देखिए अब यहाँ पर हमने ऊपर जितनी हमारी फिट आएगी बाजू उसके ऊपर हमने निशान लगा लिया है और नीचे हमने मोहरी है इसकी, अब इन दोनों निशानों का मिला देंगे और Silai लगाएंगे। हाँ तो फ्रेंड्स, फाइनली हमारा जो कमीज़ था उसकी Silai हो चुकी है कंप्लीट, ठीक है। तो ये देखिए, और ये जो कमीज़ है इसके गले के ऊपर देखिए कितना अच्छा वर्क किया हुआ है, और ये हमारा रेशमी जो धागा होता है वो वाला धागा है। तो ये देखिए ये हमारा बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए कुछ इस तरह से ये नीचे से हमने इनको फोल्ड कर दिया है और ये हमने अपनी जो बाजू थी उनको भी ज्वाइंट कर दिया है, ठीक है। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.